Namaskar doston, कैसे हैं आप? आशा करता हूं कि आप बहुत ही बढ़िया से होंगे। दोस्तों, बहुत बार हमें अपनी समस्याओं के बारे में पता होता है, हमें अपनी बीमारियों के बारे में पता होता है, या एज अ डॉक्टर एक पेशेंट की बीमारी के बारे में हमें पता चल जाता है, लेकिन उसकी अच्छी homeopathic medicine कैसे हम पता करें। आज मैं एक बहुत ही सिंपल और इफ़ेक्टिव तरीका बताऊंगा जिसे आप एक बीमारी की, एक प्रॉब्लम की, एक सिम्टम की, एक रूब्रिक की अच्छी homeopathic medicine पता कर सकते हैं और फिर उसे पढ़ें, समझें कि वो दवा उस पेशेंट के लिए, ये अगर आपको प्रॉब्लम है तो आपके लिए इफ़ेक्टिव है या नहीं। अगर आपको लगे कि इफ़ेक्टिव है तो फिर आप वो मेडिसिन लें या मेडिसिन पेशेंट को दें तो आपको या पेशेंट को आराम लगे। आज मैं बहुत ही सरल तरीका बताऊंगा, तो पूरा वीडियो आखिरी तक देखिएगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही नॉलेजेबल वीडियोस होने वाले हैं, तो ज़रूर देखिएगा। मैं डॉक्टर विक्रम, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिए और चैनल को subscribe ज़रूर करिए, क्योंकि मैं हर दिन ऐसे ही वीडियोस लाता रहता हूं और उसके अलावा मैं हर दिन live आता हूं youtube पर, जहां पर आपके सवालों के जवाब देता हूं। इसके अलावा आप मुझे ईमेल कर सकते हैं मेरे email ID kirtivikramsinghparihar@gmail.com पर, और वहाँ पर अपना नाम लिखें, अपनी समस्या लिखें, सेंड कर दें। मैं पूरी कोशिश करूँगा आंसर देने की। हाँ, आप अगर मेरे प्यारे सब्सक्राइबर हैं और आपने एक स्क्रीनशॉट इसी वीडियो का भेजा हुआ है और साथ में अपनी प्रॉब्लम लिखी हुई है, तो आपके लिए कंसल्टेंसी बिल्कुल फ्री है। तो ज़रूर subscribe करिएगा और please like ज़रूर करिए। आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, तो लाइक लाइक ज़रूर कर दीजिए दोस्तों। चलिए, सबसे पहले आपके पास एक बुक होनी चाहिए, वो बुक है Allen's Keynote. ये बुक आपके पास ज़रूर होनी चाहिए, Allen's Keynote। और ये बुक इतनी इंपॉर्टेंट बुक है कि अगर आप एक होम्योपैथिक डॉक्टर हैं या अगर आप एक होम्योपैथिक स्टूडेंट हैं या अगर आपको Homeopathy में इंटरेस्ट है तो आपके पास ये बुक Allen's Keynote ज़रूर होनी चाहिए। मैं विलियम बोरिक मटेरिया मेडिका के बारे में बहुत बार आप लोगों को जानकारी दे चुका हूँ, लेकिन Allen's Keynote एक ऐसी बुक है जिसमें आपको, जैसा कि नाम से समझ में आ रहा है कि हर मेडिसिन के की नोट्स, की सिम्टम्स पता चलते हैं कि कौन से सिम्टम्स मिले तो आप उस होम्योपैथिक दवा का यूज़ कर सकते हैं। लेकिन इसमें एक बहुत ही अच्छी चीज़, बहुत ही अच्छा फार्मूला, बहुत ही अच्छा तरीका छुपा हुआ है।
आपको मेडिसिन के बारे में तो जानकारी होती है, homeopathic medicine के बारे में भी जानकारी होती है। मैं ऐसे दिखा देता हूँ, पिक्चर लगा दूंगा, ज़्यादा बेहतर रहेगा ऐसे दिखाने से। Homeopathic medicine के बारे में तो जानकारी होती है, साथ ही साथ नोसोड्स के बारे में जानकारी होती है, सार्कोड्स के बारे में जानकारी होती है। छोटी वाली बुक भी आती है इसकी, लेकिन उसमें इतनी जानकारी नहीं है। ये वाली लीजिएगा, रेड वाली, तो इसमें बहुत जानकारी मिलती है। बहुत ही सस्ती है ये, लगभग 300 की है। अब बहुत कुछ पूरा सालों पहले मैंने ली है, तो मान लीजिए 400 की होगी, उससे ज़्यादा क्या होगी। तो ये काफ़ी इन्फॉर्मेटिव बुक है, तो इससे आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिलेगा homeopathic medicine के बारे में, नोसोड्स के बारे में, सार्कोड्स के बारे में, बॉवल मेडिसिन के बारे में। और उसके बाद आपको इसमें Repertory मतलब इंडेक्स ऑफ मटेरिया मेडिका भी मिलेगा। तो कैंट Repertory में आपको कैंट मटेरिया मेडिका पढ़ना होता है और उसके बाद कैंट Repertory पढ़ेंगे और कैंट Repertory को आप बहुत अच्छे से समझ सकेंगे। लेकिन कैंट मटेरिया मेडिका अपने आप में बहुत भारी होती है, उसे समझना काफ़ी समय लगता है। एलेंस की नोट को समझना आसान होता है, कम शब्दों में अच्छे से आप homeopathic medicine समझ सकते हैं। और अगर आपके पास एलेंस की नोट इसकी मटेरिया मेडिका है तो पीछे Repertory भी आपको मिलेगी और यहीं से आप अपनी बीमारी की homeopathic medicine के बारे में जान सकते हैं। कैसे? तो सबसे पहले आपको पेज नंबर मैं बता देता हूँ। पेज नंबर है 433, उसको पलटेंगे तो आपको इंट्रोडक्शन मिलेगा 434 और 435 से चलता है माइंड, मतलब दिमाग। Repertory एक्चुअली में होता क्या है, सिंपली मैं समझाता हूँ। देखिए, मटेरिया मेडिका में बहुत सारे सिम्टम्स लिखे रहते हैं। हर सिम्टम्स को और हर मेडिसिन के पूरे सिम्टम्स याद करना लगभग नामुमकिन है। इसीलिए बाद में हमारे होम्योपैथिक डॉक्टर्स और हैनीमैन साहब ने, कैंट साहब ने ये थोड़ा ध्यान दिया कि यार Repertory ज़रूरी है, मतलब इंडेक्स ऑफ मटेरिया मेडिका ज़रूरी है, जिसमें आपको सिम्टम्स के आगे लिखा हो कि ये मेडिसिन, ये ये मेडिसिन इसके लिए इम्पॉर्टेंट है। तो Repertory जो है वो इंडेक्स ऑफ मटेरिया मेडिका। जैसे कि आप सिंपली कोई बुक देखते हैं, शुरुआत में देखते हैं तो आगे लिखा रहता है कि इसमें ये इंट्रोडक्शन है, उसके बाद ये इसका चैप्टर है, ये इस इस पेज में, और ये सब लिखा रहता है। तो वैसे ही ये मटेरिया मेडिका का इंडेक्स है और यहाँ पर आपको सिम्टम्स लिखे रहते हैं और उसके आगे मेडिसिन लिखी रहती है। मटेरिया मेडिका में एक मेडिसिन में पूरे सिम्टम्स बताए जाते हैं, Repertory में एक सिम्टम के पूरी मेडिसिन, कितनी कितनी मेडिसिन हैं उसकी इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट वो बताई जाती है। तो ये बहुत इम्पोर्टेंट होता है। तो हर मटेरिया मेडिका के पीछे Repertory होना ज़रूरी है और एलेंस की नोट की Repertory आपको पीछे मिलेगी और बहुत ही सिंपल Repertory है।
इसमें आपको कुछ नहीं करना है, आपको जो समस्या है वो ढूंढनी है, उसके आगे मेडिसिन लिखी होती है, फिर दोबारा आप जाके मटेरिया मेडिका में मेडिसिन को पढ़िए और समझिए कि आपके लिए वो इतनी इफ़ेक्टिव मेडिसिन है कि नहीं। अगर वो इफ़ेक्टिव है लीजिए और आपको रिजल्ट्स बहुत अच्छे मिलेंगे। चलिए जानते हैं क्या क्या। देखिए देखिए सबसे पहले रिपर्टरी में चैप्टर्स होते हैं। चैप्टर मतलब आपका दिमाग, आपका आँखें, नाक, कान, मुंह, गला, पेट, रिस्पिरेटरी सिस्टम, पेट के बाद हाथ पैर, तो ये सब चैप्टर होते हैं। और उसके अंदर हाथ पैर में क्या-क्या समस्या हो सकती है, दिमाग की क्या-क्या समस्या होती है और एक-एक समस्या के आगे मेडिसिन लिखी रहती है। तो बहुत ही सिंपल तरीका है, कोई उसमें बहुत ज़्यादा सोचने की और बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो पहला चैप्टर है माइंड। माइंड में एंगर है, कंपनी है, मतलब जो भी माइंड में आप सोचते हैं सब कुछ आपको मिलेगा। डिलीरियम्स है, डिल्यूजन है, फियर है और हेलोसिनेशन है, इल्यूजन्स हैं। अब इसके अंदर बहुत सारे सिम्टम्स लिखे रहेंगे, जैसे कि मान लीजिए कि आप माइंड ही देखते हैं, एंगर, एलिमेंट्स ऑफ एंगर, ये एक सिम्टम है। अब उसके आगे कुछ मेडिसिन लिखी है, जैसे कि ब्रायोनिया, कैमोमिला, स्टेफाइसेग्रिया, और फिर आगे लिखा रहेगा चाइल्ड को अगर एंगर होता है, बहुत सारे सिम्टम्स आपको मिलेंगे। आप आराम से पढ़िए, कुछ दिन तक पढ़ेंगे तभी ये समझ में आएगा। फिर डिलीरियम है तो कैसे कैसे डिलीरियम्स होते हैं और उसकी कौन-कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन इंपॉर्टेंट है, ये भी लिखा रहता है। फिर आपको वो मेडिसिन पढ़नी है, अगर समझ में आया कि हाँ ये मेरे को होता है, ये इसकी मेडिसिन है, फिर उसके बाद आपको पढ़ना है वो मेडिसिन और फिर समझना है और फिर मेडिसिन लेना है, बहुत ही बढ़िया तरीके से और जल्दी हो जाता है। तो डिलीरियम है, डिल्यूजन है, फियर है, फिर उसके बाद हेलोसिनेशन है, इल्यूजन्स है, मेनिया है, ये सब आपको मिलेगा। मेंटल कन्फ्यूजन, मेमोरी, मेमोरी आप में से काफ़ी लोगों को बढ़ानी घटानी रहती है, मोस्टली बढ़ानी ही रहती है। तो मेमोरी में आपको सब कुछ मिल जाएगा कि मेमोरी किस किस चीज़ों को आप जल्दी भूल जाते हैं वो मिल जाएगा, आप किस चीज़ों को याद नहीं रख पाते हैं वो मिल जाएगा, उसके आगे मेडिसिन्स लिखी हुई मिल जाएंगी और फिर आप वो मेडिसिन्स पढ़िए। तो रेस्टलेसनेस है, टाइम है, और उसके बाद वीपिंग, जो कभी-कभी काफ़ी सारे पेशेंट्स वीप करने लगते हैं, रोने लगते हैं बिना किसी अ, कारण के, तो उसमें कारण भी लिखे रहेंगे कि कब कब अ, कोई व्यक्ति रोता है या जल्दी रोता है तो उसकी क्या-क्या मेडिसिन्स हो सकती हैं। तो आप पढ़िएगा ज़रूर। एक बार मैं इसे विस्तार में बताऊंगा, हालांकि फिर मुझे एक-एक चैप्टर को लेके थोड़ा-थोड़ा लेके बताना पड़ेगा, लेकिन कोशिश करूंगा मैं। और वर्टाइगो है, हेडेक है, तो मैं सिंपल चैप्टर्स बताता हूँ अभी फ़िलहाल। हेडेक है, हेडेक हेड है, सॉरी, वर्टाइगो के बाद हेड है और के बाद आई है, और फिर चैप्टर देख लेते हैं, विजन है, उसके बाद ईयर है, हियरिंग है, हियरिंग लॉस की समस्या हो तो उसमें लिखा हुआ है डिफनेस ऑफ ओल्ड एज, काली म्यूर इसकी दवा है। और जैसे nose, dry coryza, coryza, epistaxis, nose, smell, आजकल स्मेल की समस्या बहुत ज़्यादा होती है, पढ़िएगा, ये बहुत बढ़िया चैप्टर है। फेस, माउथ, माउथ में सेलिवेशन, उसके बाद टेस्ट, स्पीच, ये सब आपको मिलेगा। तो चैप्टर टीथ है, टीथ कैसे, टूथ है, दर्द, दर्द बहुत सारे अलग अलग तरह के दर्द हैं, उसमें आपको देखना होगा। थ्रॉट है, थ्रॉट में क्या क्या समस्या हो सकती है। स्टमक में एपेटाइट है, डिज़ायर है, पहले स्टमक के नीचे सब जो मेन रूब्रिक है या मेन सिम्टम आप मान लीजिए एपेटाइट, फिर उसके बाद उसके सब सिम्टम्स आपको देखने को मिलेंगे। फिर उसके बाद स्टमक के बाद आपको मिलेगा चैप्टर एब्डोमन, एब्डोमन में मोस्टली पेन मिलेगा। फिर रेक्टम मिलेगा, रेक्टम में पाइल्स, फिशर, कॉन्स्टिपेशन, ये सब आपको देखने को मिलेगा। फिस्टुला ये सब देखने को मिलेगा। डिसेंट्री ये भी मिलेगा, डायरिया भी मिलेगा। स्टूल भी आपको अलग से चैप्टर है। यूरिन एक अलग से चैप्टर है, यूरिन के सारे सिम्टम। फिर उसके बाद मेल एंड फीमेल एक चैप्टर है, मेल फीमेल की जो भी समस्या होती हैं वो आपको देखने को मिलेंगी, पावर की कमी ये सब, और फीमेल्स में जो समस्या होती हैं। उसके बाद लैरिंग्स है, वॉइस है, वॉइस में अगर कोई समस्या है वो देखने को मिलेगी। रिस्पायरेशन है, सांस में कोई समस्या है अस्थमा जैसी, वो आपको पूरा चैप्टर मिल जाएगा। कफ पूरा एक चैप्टर है कफ के ऊपर। और उसके बाद एक्सपेक्टोरेशन, जो कफ निकलता है उस पर भी एक चैप्टर है। चेस्ट पे भी एक चैप्टर है। हार्ट चैप्टर इसका ज़रूर पढ़िएगा, मैं बहुत बार पढ़ा हूँ। हार्ट चैप्टर में बता देता हूँ 520 नंबर पे है। बैक एक चैप्टर है, वहाँ पर आपको काफ़ी सारे सिम्टम्स और उसके आगे मेडिसिन्स देखने को मिलेंगी। बैक में स्पाइन चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि लंबर की प्रॉब्लम काफ़ी होती है और उसके सिम्टम्स इसमें काफ़ी मिल जाते हैं। कभी-कभी रेयरली मेडिसिन देना पड़ता है क्योंकि पेशेंट ठीक नहीं होता, तो फिर आप देख सकते हैं। बाकी आप रेगुलरली जो वीडियोस देखते हैं उसमें आपको मेडिसिन तो पता ही चल जाती है। एक्सट्रीमिटीज़ भी आपको मिलेगी, हाथ पैर की अगर समस्या है, तो फिंगर में अगर समस्या है, चलने में अगर समस्या है, रूमेटाइज की प्रॉब्लम है, आर ए फैक्टर पॉजिटिव है, स्लीप नींद की समस्या है, ड्रीम्स की समस्या है, वो भी आप देख सकते हैं। उसके बाद फीवर से रिलेटेड चैप्टर मिलेगा, फीवर पेस और साथ में पसीना जो आता है फीवर में, स्किन, स्किन बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर, स्किन की प्रॉब्लम होती रहती है। और स्किन की प्रॉब्लम इसलिए इंपॉर्टेंट चैप्टर हो जाता है क्योंकि स्किन की प्रॉब्लम जल्दी ठीक नहीं हो पाती। तो जो नॉर्मल मेडिसिन है, आर्सेनिक, बायो कॉम्बिनेशन बीस नंबर, उन सबसे ये प्रॉब्लम ठीक नहीं होती, तो फिर आपको स्किन चैप्टर देखकर मेडिसिन अगर आप लेंगे तो काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे, तो वो आप देख सकते हैं। इरप्शंस, अर्टिकेरिया, वॉट्स, सब कुछ है इसमें, डिस्कलरेशन, सोराइसिस, एक्जिमा, Skin में तो काफ़ी अच्छा चैप्टर है, इसे ज़रूर पढ़ना चाहिए। Skin वाला चैप्टर ज़रूर आप पढ़ें आ, मेरे हिसाब से। और उसके बाद जनरलिटीज़ एक चैप्टर है, इसमें बहुत सारे abuse of tobacco, bad effect of, अलग अलग तरह के बैड इफ़ेक्ट्स मिलेंगे। एकदम से आदमी पतला हो जाता है, उसमें कौन क्या क्या हो सकता है, उसकी क्या क्या मेडिसिन हो सकती हैं, ये सब मिलेगा। किसी को ब्लीडिंग होती है वो मिलेगा। दर्द, और दर्द कितने प्रकार के हैं और उसकी कौन कौन सी इंपॉर्टेंट मेडिसिन है, ये सब मिलेगा। तो बहुत ही बढ़िया नॉलेज आपको मिलता है। और लास्ट तक ये जाता है वीकनेस तक, तो वीकनेस ये लास्ट मेन सिम्टम आपको मिलता है। और 553 ये पेज है और उसके बाद ये बुक जो है वो ख़त्म हो जाती है। लेकिन सबसे आखिर में ही इस बुक की सबसे इम्पॉर्टेंट खूबी छुपी हुई है, तो ये बुक आप पूरी ज़रूर पढ़िए, Allen's Keynotes। इसमें पूरी मेडिसिन आपको मिलेगी, लेकिन साथ-साथ आपको रिपर्टरी पार्ट भी मिलेगा, जहाँ पर आप आसानी से अपनी प्रॉब्लम्स की homeopathic medicine ढूंढ सकते हैं, पढ़ सकते हैं और फिर यूज़ करेंगे तो आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। तो Repertory Allen's Keynotes की ये बहुत ही सिंपल और इफ़ेक्टिव है। और नॉर्मली अगर आपके पास समय नहीं है, कैंट रिपर्टरी जैसी रिपर्टरीज़ को समय देना पड़ता है सालों साल, एक साल, दो साल, तीन साल, अगर उतना समय नहीं है आपके पास और आपको सिंपल प्रैक्टिस करना है तो इस रिपर्टरी को ज़रूर थोड़ा समय दें। और आप इसे रिपर्टरी क्योंकि याद की नहीं जा सकती, रिपर्टरी अगर आप सोचे कि मैं पूरी रिपर्टरी याद कर लूँ, इम्पॉसिबल है। रिपर्टरी को आपको बार-बार खोलना होगा, बार-बार देखना होगा और उसके आगे मेडिसिन लिखी हुई रहती है, फिर पीछे आ, सामने से आप मेडिसिन पढ़िए और फिर वो मेडिसिन दीजिए। तो ना मैं, ना आप, ना कोई और रिपर्टरी याद नहीं कर सकता है। तो ये मत पूछिएगा कि सर कितने दिन में याद हो जाएगी, बिल्कुल याद नहीं होगी। बस इसे बार-बार करते रहना है, बार-बार ढूंढते रहना है। जैसे कि हम डिक्शनरी खोलते हैं और किसी शब्द का आ, मतलब जानते हैं, कभी-कभी हमें कुछ शब्दों के मतलब याद हो जाते हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं होता कि पूरी डिक्शनरी किसी को याद हो, बहुत मुश्किल है, लगभग नामुमकिन है। ऐसे ही रिपर्टरी आपको जब भी ज़रूरत पड़े पीछे जाइए, रिपर्टरी में पढ़िए और मेडिसिन देखिए, फिर मेडिसिन पढ़िए और फिर मेडिसिन यूज़ करिए, आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन दीजिए तो उसको दबाना बिल्कुल मिलेगा। यहाँ पर एक रेड कलर का subscribe का बटन दीजिए तो उसको भी दबा दीजिए। उसके बगल में एक बेल आइकन है तो उसको भी दबा दीजिए। मैं ऐसे ही knowledgeable homeopathic related, disease related videos लाता रहता हूँ, तो उसको देखने के लिए मेरे चैनल को subscribe करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों नीचे शेयर की बटन देखिए तो ज़रूर इस वीडियो को शेयर करिएगा। नीचे कमेंट सेक्शन है, मैसेज ज़रूर करिएगा। इस वीडियो को लाइक शेयर subscribe करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद, thank you so much.